यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ 23 अप्रेल से 30 अप्रेल तक देश भर में सड़क सुरक्षा सप्ताहा आयोजित किया जा रहा है सरकार द्वारा इस सप्ताहा के आयोजिन का मुख्य मकसद वहन चालकों को जागरुक कर सड़क दुरगटनाओं में कमी लाना है और इसी कड़ी में नहन में भी रोड सेफ्टी क्लब और पुलिस प्रसाशन ने यातायात नियमों के बारे में जागरुकता करने के मकसद से वहन चालकों को पैंफलेट बाते हैं ताकि वहन चालकों को यातायात नियमों के बारे में जागरुक किया जा सके इस सडक सुरक्षा सप्ताहा में भाशन पेंटिंग के माध्यम से भी वहांचाल को और स्कूली बच्चों को यातायात नियमों के बारे में जागरू किया जा रहा है नहन रोड सेफ्टी के अध्यक्ष विशालत उमर ने कहा कि ये 29 वा सडक सुरक्षा सप्ताहा मनाया जा रहा है तो नहन में भी सडक सुरक्षा सप्ताहा का आयोजिन किया जा रहा है स्क्रीन पर आप देख सकते है कि किस तरह से ये जवान पैंफ्लेट बाठ कर लोगों को जागरू कर रहे है और रोड सेफ्टी के नियमों की भी जानकारी दे रहे है चालकों को जागरू करने के लिए पैंफ्लेट दे जा रहे है और आपको बता दे कि 29 वा सडक सुरक्षा सप्ताहा मनाय जा रहा है नाहन में भी 30 अप्रेल तक ये पूरा अभ्यान चलने वाला है कर बालड़, कर दो कर दो चैना कर रहे है झालड़ कर दूरी बालड़, कर रहे है